चौदह, सत्रह, अठारह हम लोग चुनाव देखे हैं और उन्नीस में चूँकि हम खुद जीते हैं, चूँकि हम लोग, मेरा कार्यकाल आप जानते हैं, सात दिसंबर को हमने चुनाव जीता और एक महीने बाद हम पाँच महीने के लिए जेल चले गए और जेल में ही हमारे छात्र संघ का जो कार्यकाल था चौदह अगस्त को डिजोल्व कर दिया गया। उसके बावजूद
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं अनिल। छात्र संघ चुनाव की घोषणा के बाद कहीं ना कहीं पटना विश्वविद्यालय में हलचल देखने को मिल रही है। ऐसे में अगर बात करें तो पट, यहाँ राजधानी पटना के पीयू में सात तारीख को नॉमिनेशन छात्र संघ चुनाव को लेकर किया जा रहा है। ऐसे में आप साफ तौर पे अभी तस्वीरें देख सकते हैं, यहाँ पे जितने भी छात्र हैं वो इकट्ठा हैं और कहीं ना कहीं इस छात्र संघ चुनाव को लेकर काफ़ी संजीदा है और कहीं ना कहीं अपनी चुनावी रणनीति जो है वो भी तैयार करते नजर आ रहे हैं। हमारे साथ अभी बात करने के लिए है छात्र संघ चुनाव के पूर्व अध्यक्ष रहे हैं और यहाँ के काफ़ी चर्चित नाम भी है, ये Manish Yadav हैं, उन्हीं से सीधे बात करते हैं। Manish Yadav जी, कितना एक्सपीरियंस रहा है छात्र संघ चुनाव का आपको और क्या कुछ इस बार का अलग होगा?
देखिए, हम लोग लगातार चौदह, सत्रह, अठारह हम लोग चुनाव देखे हैं और उन्नीस में चूँकि हम खुद जीते हैं। आ, हमें लगता है कि अगर छात्र हितों के मुद्दे की बात की जाए और जो छात्र पूर्व में सक्रिय रहे हैं वो लोग चुनाव में काफ़ी निर्णायक भूमिका निभा सकते हैं। और चूँकि हम लोग, मेरा कार्यकाल आप जानते हैं, सात दिसंबर को हमने चुनाव जीता और एक महीने बाद हम पाँच महीने के लिए जेल चले गए और जेल में ही हमारे छात्र संघ का जो कार्यकाल था चौदह अगस्त को डिजोल्व कर दिया गया। उसके बावजूद हमने चौबीस घंटा इस विश्वविद्यालय को दिया और बहुत सारी हमारी उपलब्धियाँ विश्वविद्यालय में रही। अभी जिस तरह से पिछड़ों को, पिछड़ों अच्छी पिछड़ों को कमीशन की तैयारी पटना विश्वविद्यालय में करवाई जा रही है, वो हमारा ही देन है। आज महिलाएं सुरक्षित होकर पटना विश्वविद्यालय में छात्राएं चल रही, मेरा ही देन है। यहाँ पे हर जगह आपको ड्रिंकिंग वाटर हो या सीसीटीवी कैमरा हो, वो हमारा ही देन है। लगभग हम लोगों ने अपना प्रयास किया छात्र संघ चुनाव डिजॉल्व के बाद भी कि हम लोग लगातार कोरोना में जिस तरह से देश में सबसे बड़ी महामारी कोरोना में आई, जिस समय पटना विश्वविद्यालय के हर एक छात्रावास के छात्र यहाँ फंसे हुए थे, उनके लिए राशन पानी का व्यवस्था करना, उनको पूरी सुरक्षा से उनके घर पहुंचाने के लिए हम आंदोलन कर रहे हैं, जिसके में हम पाँच महीना जेल भी बेऊर जेल में काटे हैं। तो हमने अपनी पूरी भागीदारी दी, छात्र ने जो भरोसा दिलाया था। अब अन्य जो छात्र लड़ना है हमारे जन अधिकार पार्टी से हो या अन्य जो भी लोग हों, उनको हम शुभकामनाएं भी देंगे और वो छात्र हितों के मुद्दे पे चुनाव जीत के आए तो बराबर लड़े। क्योंकि छात्र एक उम्मीद से किसी छात्र को वोट देते हैं, किसी छात्र नेता को वोट देते हैं, वो उम्मीद बरकरार। और बहुत सारी कमियां हैं, आप देख लीजिए कि मेट्रो और डबल डेकर रोड के नाम पे पूरे पटना विश्वविद्यालय को तोड़ा जा रहा है। हमारा पहला एजेंडा पटना विश्वविद्यालय को बचाना है। पटना विश्वविद्यालय को सरकार पूरी तरह से ध्वस्त करना चाहती है। ये पटना विश्वविद्यालय देश का सबसे सातवां पुराना विश्वविद्यालय, ऑक्सफोर्ड कहा जाने वाला, आज आप मेट्रो और यहाँ पे डबल डेकर रोड के नाम पे उसको ध्वस्त कर रहे हैं।
नई शिक्षा नीति के नाम पे कहीं ना कहीं पटना विश्वविद्यालय को खत्म किया जा रहा है, ऊपर ऊपर आप पढ़ा के परीक्षा ले रहे हैं। तो बहुत तरह की बातें हैं जो पटना विश्वविद्यालय में शिक्षकों की कमी, जिस लड़ाई को हम अधूरा अभी शिक्षकों की कमी जो है, जिस समय हम लोगों ने वादा किया था सरकार।
पहले के भी जो आप उठा के देख लीजिए, इससे पहले भी तीन प्रत्याशी जीते हैं हमारे छात्र संघ पैनल पे। मनीष भैया बहुत सारा काम किए हैं, चाहे आमिर भैया हो, बहुत सारे लोग जो संगठन में जो जीत के आए हैं वो बहुत सारे काम किए, चाहे महिलाओं के लिए हो, यहाँ सीसीटीवी बाथरूम के लिए, फिर कर्मचारी के लिए भी सब काम किए। और हमारा भी स्पष्ट यही मांग रहेगा, हम लोग भी स्पष्ट इसी चीज़ के लिए यही एजेंडा लेके उतरेंगे मैदान में कि हम लोग अगर जीत के आते हैं तो छात्राओं के लिए काम करेंगे, स्टूडेंट के लिए काम करेंगे, और यहाँ के कर्मचारी और प्रोफेसर जो कमी है और जो पढ़ाई पढ़ाई की जो शिक्षा नीति है सब पे हम लोग काम करने का काम करेंगे। जो
दो साल कोरोना में ये लेप्स हुआ है चुनाव कहीं ना कहीं, तो किन खामियों को आपने सबसे ज़्यादा देखा?
जी हाँ, देख, कोरोना के कारण बहुत सारा खामियां ये हुआ कि पढ़ाई वंचित हुआ, पढ़ाई नहीं हो पाई और जल्दी जल्दी एग्ज़ाम लेके सेशन को बढ़ा मतलब कंप्लीट करने में लगा हुआ है। तो उस चीज़ में जो पढ़ाई नहीं हुआ और प्रोफेसर की कमी, बहुत सारे प्रोफेसर जो डेट भी कर गए कोरोना काल में, तो उन सब चीज़ों के लिए हम लोग यहाँ पे काम करेंगे। और कॉलेज कैंपस जो देखिए मेट्रो के नाम पे विश्वविद्यालय को तोड़ा जा रहा है, जो जैसा कि अभी भैया ने बोला, तो ये सब चीज़ बहुत बड़ी एक बात है जो हम लोग विश्वविद्यालय पर उस चीज़ को बचाना होगा। और हम लोग आने वाले चुनाव में जो भी कैंडिडेट होंगे उनसे ही मैं यही कहूँगा कि अगर वो संघर्ष किए हैं तो आएँ और हम लोग से मतलब ये करें, ठीक है। अगर हमने ज़्यादा मेहनत किया तो उन्हें भी वो चीज़ दिखे कि हमारा संगठन कितना मेहनत किया। क्योंकि अभी जो भी संगठन के लोग हैं, जो नए नए चेहरे हैं, वो आपको सिर्फ संगठन जो जो आपको चुनाव में दिखेगा, नया नया चेहरा है, जैसे जो भी है जदयू आरजेडी है, एबीपी, जो भी ऐसा आपको नया नया चेहरा दिखेगा, ठीक है, चुनावी मेंढक। पर हम लोग का संगठन जो काम किया है, जेल में भी गए हैं, हम लोग भी रहे हैं पीछे, चाहे चाहे सड़क हो, चाहे यूनिवर्सिटी हो, चाहे बाहर हो, हमारे नेता भी बाढ़ में भी काम किए हैं, कोरोना में भी काम किए हैं, छात्र हितों में भी काम किए, चाहे सिपाही वाला हो, चाहे सी एन आर सी हो, चाहे बी पी एस सी का एग्जाम हो, बहुत हर चीज़ों में हम लोग का छात्र भी काम किया है।
छात्र छात्र हितों में काफ़ी आपने काम किया।
जी।
तो जाहिर सी बात है जिस तरह से बातें ये तमाम निकल कर सामने आई है, ऐसे में ये छात्र संघ चुनाव जो है वो देखने योग्य होगा। अभी हमारे साथ कुछ और हैं, उनसे भी बात करते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
रंजन यादव नाम हुआ मेरा, छात्र संघ के अध्यक्ष भी रह चुके हैं।
अच्छा अच्छा।
मैं लगातार 2017 से छात्र राजनीति में एक्टिव हूँ। 2017 का मैं कहानी बताता हूँ, जिस समय से बिहार बोर्ड इंटर काउंसिल में जो घोटाला जब होते थे, जिस प्रकार से बिहार बोर्ड का इंटर का और ट्वेल्थ का जब रिजल्ट खराब होता था, उस समय मैंने विश्वविद्यालय को जाकर इंटर काउंसिल पे जाकर पुतला फूकने का काम किया था, जिससे मतलब वहाँ पे जल उल गया था, उस पर बहुत सारा लाठी चार्ज भी हुआ। तो लगातार कहीं ना कहीं हम लोग छात्र हित के बीच में बने रहे हैं और उसके बाद 2018 में हम लोग बीडी कॉलेज छात्र संघ अध्यक्ष जीत कर आए। उसके बावजूद भी आज तक मैंने पटना विश्वविद्यालय में कंटिन्यू निरंतर लगा रहा। जैसे अभी तक हमारी जो डिमांड है कि जो पटना विश्वविद्यालय का जो कमियां हैं, जो मगध महिला का ओवरब्रिज का जो निर्माण है, वो अगर हम लोग जीत कर आते तो सबसे पहले वो हमारा डिमांड रहेगा। और हर साल जो छात्र संघ के जो फंड होते हैं, जो स्टूडेंट यूनियन के फंड होते हैं, उस फंड से हमारे Patna University के कम से कम 120 मतलब 60 छात्राएं और 60 छात्र, ये लोग का एकदम ट्यूशन, हॉस्टल फी मतलब निःशुल्क होना चाहिए। जिस प्रकार से जो हमारे सरकार महागठबंधन की जो सरकार जिस प्रकार से बेटियों को बढ़ाने के लिए जो काम कर रही है, जो इससे पटना विश्वविद्यालय बिहार का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है, अगर यहाँ से हमारे यहाँ पढ़ के लोग डॉक्टर इंजीनियर बनते थे, आज कमियाँ क्या है, आज यहाँ पे लोग पढ़ नहीं पाते। जो पटना वोमेन्स का जो फी चालीस चालीस हज़ार एक एक लाख है, तो गरीब छात्राएं वहाँ कैसे पढ़ सकती है? तो हमारा जो स्टूडेंट यूनियन का जो फंड रहेगा, जो एनएसएस के फंड के नाम पे, जो विभिन्न प्रकार के जो फंड के नाम पे जो वसूली जो किया जाता है कुलपति महोदय के द्वारा, उस कुलपति से हमारा आग्रह रहेगा कि उस पैसा का निकाल कर 120 छात्र छात्राएं जो निःशुल्क पढ़े, जो टॉप वन से लेके 120 तक जो है हमारे यहाँ एंट्रेंस एग्जाम जो होते हैं, जो मेधावी छात्र छात्राएं हैं उनको निःशुल्क पढ़ाने का काम किया जाए। विभिन्न प्रकार का जो है जो छात्र है जो बेसिक जो उनके सिलेबस कंप्लीट नहीं कराए जाते, समय पे परीक्षा नहीं ली जाती है, मेरा बुनियादी मुद्दा वही सब है।
तो जाहिर सी बात है, जिस तरह से अगर बात करें तो कहीं ना कहीं पीयू चुनाव की घोषणा का ऐलान हो चुका है और आगामी सात तारीख को इसका नॉमिनेशन है। वहीं अगर बात करें तो चौदह तारीख का डेट रखा गया है नॉमिनेशन वापस लेने के लिए और उन्नीस तारीख जो रहेगा वो निर्णायक रहेगा, जिस दिन तय किया गया है कि उस दिन मतदान होंगे और रात्रि में ही परिणामों की घोषणा होगी। लगातार हमारी छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.